नमस्कार सभी को। और कल का दिन तो भाई मतलब भारतीय football के लिए बहुत बड़ा दिन मैं कहूँगा कि मतलब दो बड़ी चीज़ें हुई कल। तो सबसे पहली जो बड़ी चीज़ हुई हम उस पर नज़र डाल लेते हैं। तो भाई मोहन बागान के जो कोच हबास जी ने अपना इस्तीफा दिया था क्लब से, तो उनकी जगह juanferrando जो fcgoa के कोच थे वो आ गए हैं। और ये बड़ा एकदम सरप्राइज मिला सभी को, क्योंकि ये किसी ने एक्सपेक्ट ही नहीं किया था कि ऐसा भी कुछ हो जाएगा। और खुद fcgoa के ओनर हैं, उनका कहना है कि भाई ये तो हमारे लिए बहुत बड़ा सरप्राइज था कि जुआन जो है वो मोहन बागान में चले गए। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले जो मैंने आपको बोला था कि मैं अपनी इंजरी से रिलेटेड व्लॉग्स अपलोड करने वाला हूँ, आपको इंजरी से रिलेटेड जानकारी देने वाला हूँ और कुछ और भी बातें करना है और मेरी पूरी प्रोसेस जो है रिकवरी वाली वो आपको दिखाऊंगा। तो अगर आपको देखना चाहते हैं तो आप मेरे व्लॉगिंग वाले चैनल पर जा सकते हैं। और आज से ही मैं वहाँ पर व्लॉगिंग वीडियोस डालना शुरू कर रहा हूँ, तो आप डिस्क्रिप्शन में उस चैनल की लिंक है वहाँ पर जाकर देख सकते हैं। और अगर आपको कुछ पूछना है या कुछ भी क्वेरीज हो तो आप वहाँ पर लिख सकते हैं, मैं उनके बारे में भी बात करूँगा जो मैं यहाँ पर नहीं कर पाता हूँ। ठीक है, तो अब देखने वाली बात रहेगी कि जुआन यहाँ पर आके किस तरह से टीम में एक बदलाव लाते हैं। लेकिन जुआन का fcgoa से मोहन बागान में आना तो ये तो एक सरप्राइज है ही, उससे भी बड़ा सरप्राइज इसमें यह है कि जो इसमें पैसों का आदान प्रदान हुआ है वो बहुत भयंकर है। क्योंकि सबसे पहले आप देखिए मोहन बागान ने जुआन को मोहन बागान में लेने के लिए fcgoa को जो buyout clause का पैसा दिया है वो है 1.2 करोड़ रुपया। ठीक है, उसके बाद जुआन की जो सैलरी है मोहन बागान में वो आप सोचेंगे भी नहीं उतनी है, मतलब 4.5 करोड़ रुपए पर सीजन उनकी सैलरी वहां पे। और fcgoa में जितनी सैलरी उनको मिलती थी उससे 3 गुनी सैलरी मोहन बागान अब उनको देने वाला है। तो भाई मोहन बागान मतलब ऐसे थे कि जुआन के लिए वो कितने भी पैसे कितने भी कुछ करने को रेडी थे, मेरे को ऐसा लग रहा है। मतलब 1.2 करोड़ आपने केवल buyout clause दिया, उसके बाद आप सैलरी भी इतनी हाई। तो भाई मोहन बागान के जो भी फैन है वो जुआन जी का बड़ा खुशी से जो है स्वागत कीजिए आपकी टीम में, क्योंकि जुआन जो है बड़े कॉन्फिडेंट लग रहे हैं कि भाई वो मोहन बागान में कुछ आगे करेंगे और बहुत आ, बोल रहे हैं कि मैं 110% टीम को दूंगा और टीम को वापस उस ट्रैक पे लेके आऊंगा जिसमें वो रहा करता था पहले। तो ये देखने वाली बात होगी कि जुआन किस तरह से टीम को बदलते हैं। तो अब आने वाले मैचेस में देखिएगा जुआन की टैक्टिक्स मोहन बागान में क्या बदलाव लेकर आती है। तो ये होगी पहली बात। अब आते हैं हम दूसरी बात पे जो कि इससे भी बड़ी मैं कहूँगा, है ना। तो वो बड़ी खबर ये है कि finally all India football federation ने ये ऑफिशियली डिक्लेयर कर दिया है कि ISL और I-League में relegation एंड promotion जो सिस्टम है वो फाइनली अब चालू होने वाला है और वो बस आपसे कुछ सालों दूर है, कितने साल मैं आपको आगे बता रहा हूँ। तो देखिए जो AIFF के सेक्रेटरी है कुशल दास जी, इन्होंने भाई फाइनली स्टेटमेंट दी है कि 2022 में जो I-League जीतेगा वो 2023 में ISL में चला जाएगा। मतलब 2023 और 2024 इसमें ये सिस्टम चलेगा, मतलब जो I-League जीतेगा वो ISL में जाएगा, ठीक है, इसमें कोई relegation नहीं रहेगा, बस जो जीतेगा I-League वो ISL में चला जाएगा। फिर उसके दो साल बाद तो मतलब ये आपको 2025 या 26 से relegation एंड Promotion जो चीज़ है वो आपको अपनी भारतीय football लीग में देखने को मिल जाएगी, ठीक है। तो फाइनली सभी लोग ये बोल रहे थे ना कि Promotion Relegation कब चालू होगा, ये आना चाहिए, इससे डेवलप होगा, ये होगा वो होगा, तो भाई लीजिए अब आ गई। अब इसके ऊपर थोड़ा सा पॉजिटिव थोड़ा सा रिस्पॉन्स दिखाइए आप भी, है ना, कि भाई फाइनली AIFF ने इस चीज़ को एक ऑफिशियली बोल दिया कि भाई 2023 से I-League की टीम ISL में आएगी और उसके दो साल बाद से I-League और ISL में relegation Promotion जो है चालू हो जाएगा, ठीक है। फिर इसके बाद छोटी सी एक और खबर दी है भाई कुशल दास जी की तरफ से कि अगर कोविड जो है अगले साल ठीक होता है, मतलब 2022 में, तो जो सेकेंड डिवीजन I-League है, जो अभी I-League क्वालिफायर के रूप में हो रहा था, वो भी वापस सेकेंड डिवीजन I-League जैसा होगा, जैसे होम और अवे मैच होते थे तो वैसे ही हो जाएगा वो भी वापस से, ठीक है। तो ये भी एक बहुत अच्छी बात है, है ना। इसमें फिर वो एक सीज़न लॉन्ग हो जाएगा उसका भी, तो हर चीज़ का सीज़न लॉन्ग हो जाए तो ज़्यादा मैचेस रहेंगे और एक फॉर्मेट जो होता है ना होम अवे मैच, वो एक्चुअली में थोड़ा सा प्रोफेशनलिज्म भी दर्शाता है। तो वो चीज़ जब होगी तो थोड़ा मज़ा भी आएगा लीग देखने में भी और एक्साइटमेंट भी रहेगा कि थोड़े दिन दिन में मैचेस होंगे। तो अभी देखने वाले को भी उतनी एक्साइटमेंट नहीं रहती क्योंकि डेली मैच कर दिए तो कई लोग बिजी है, क्या वीकेंड पे मैच होते तो सब देख सकते हैं। तो भाई मुझे लगता है कि इस बात से अब आपको खुशी होगी कि भाई Promotion Relegation आ गया हमारे पास। और आपको क्या लगता है जुआन जी के बारे में, जो इतनी हाई फीस उनको दे रहे हैं, इतनी सैलरी दे रहे हैं, तो इसके बारे में आपकी क्या राय बताइएगा, क्या वो डिजर्व करते हैं कि जुआन इतने अच्छे कोच हैं और जो ISL और I-League में relegation Promotion होने वाला है तो इसके बारे में आपका क्या विचार है, ये और किस तरह से इसको किया जा सकता है? अभी तो एक एक टीम का बोला है कि भाई एक टीम रेलीगेट होगी, एक टीम प्रमोट होगी, तो इसमें आपके क्या विचार हो सकते हैं ये आप ज़रूर बताइए, क्योंकि आपकी राय भारतीय football के लिए बहुत ज़रूरी है, है ना। तो आप अपनी कमेंट ज़रूर कीजिएगा और इसी तरह भारतीय football को सपोर्ट कीजिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत।